श्री मृत्तुन्जे स्तोत्रम भक्त जनू पद्मपुराण के उत्तरखंड में वरणित इसे मृत्तुन्जे स्तोत्र को श्रवन करने से मनुष्य दीर्ग जीवी होता है क्योंकि भगवान भोले नात की यह बड़ी ही दिव्यस्तुति है आईए देवाधि देव महादेव के पामन्चरणों में वंदन करते हुए श्रवन करते हैं रत्नसानुषरासनम् रजताद्रश्रिंग निकेतनम् शिंजिनेकृतपन्नगेश्वरं अच्युताअनलसायकं क्षिप्रदग्ध पुरत्रयम् त्रिदशाल यईरभिवन्दितम् चंड्रशेखरम श्रैमम किमकरिश्यति वईया महा कैलाश की सिखर पर जिनका निवास ग्रिह है जिन्होंने मेरु गिरी का धनुष नागराज वासुकी की प्रत्यंचा और भगवान विश्ण को अगने मैं बाण बनाकर ततकाल ही दैत्यों के तीनों पुरों का तगध कर डाला था संपूर्ण देवता जिनके चरणों की वंदना करते हैं उन भगवान चंड्रशेखर की मैं शरण लेता हूं यमराज मेरा क्या करेगा पंच पादप पुष्प गंधि पदांबुज द्वय शोभितं भाललूचन जात पावक दग्ध मन्मत विग्रहं भस्म दिग्ध कलेवरं भवनाशिनं भवमब्ययं चंद्रशेखरमाश्रेमं किमकरिश्यति वईयमह मन्धार पारिजात संतान कल्प व्रिक्ष और हरिचंदन इन पाँच दिव्य व्रिक्षों के पुष्पों से सुगंधित युगल चरण कमल जिनकी शोभा बढ़ाते हैं जिन्होंने अपने ललाट वर्ती नेत्र से प्रकट हुई आग की ज्वाला में कामदेव के शरीर को भश्म कर डाला था जिनका श्रीविग्र सदा भस्म से विभूशित रहता है जो भव सब की उत्पत्य के कारण होते हुए भी भव संसार के नाशक हैं तथा जिनका कभी विनाश नहीं होता उन भगवान चंद्रशेखर की मैं शर्ण लेता हूं यमराज मेरा क्या करेगा मत्तावारण मुख्यचर्म कृतोत्तरीयमनोहरं पंकजासन पद्मलोचन पूजितांगरिसरोरुहं देवसिद्धत रंगिनी कर सिक्त शीत जटाधरम चंद्रशेखर माश्रय ममकिमकरिश्यति वय्यमाह जो मत्वाले गजराज के मुख्यचर्म की चादर ओड़े परम मनोहर जान पड़ते हैं ब्रह्मा और विश्ण भी जिनके चर्ण कमलों की पूजा करते हैं तथा जो देवताओं और सिद्धों की नदी गंगा की तरंगों से भेगी हुई शीतल जटाधारन करते हैं उन भगवान चंद्रशेखर की मैं शरण लेता हूं यमराज मेरा क्या करेगा कुंडली कृत कुंडलीश्वर कुंडलं भृषवाहनं नारदादि मुनीश्वरस्तुत वैभवं भुवनेश्वरं अंधकांतक माश्रितामरपादपंशमनांतकम चंद्रशेखर माश्रे ममकिमकरिश्यतिवय्यमह गेंडूल मारे हुए सरपराज जिनके कानों में कुंडल का काम देते हैं जो ब्रिशवप पर सवारी करते हैं नारद आदि मुनीश्वर जिनके वैभव की स्तुति करते हैं जो समस्त भोवनों के स्वामी अंधकासुर का नाश करने वाले आश्रित जनू के लिए कल्प व्रिक्ष के समान और यमराज को भी शान्त करने वाले हैं उन भगवान चंद्रशेखर की मैं शर्ण लेता हूं यमराज मेरा क्या करेगा यक्षराज सकंभगाक्षिहरं भुजंग विभूशनं शैलराज सुता परिस्कृत चारुआम कलेवरं श्वेड नील गलम परश्वध धारिणम ब्रिक धारिणम चंद्रशेखरम आश्रेमम किमकरिश्यति वैया महा जो यक्षराज कुबेर के सखा भग देवता की आँख फोणने वाले और सर्पों के आभूशन धारण करने वाले हैं जिनके श्रीविग्रह के सुंदरवाम भाग को गिरिराज किशोरी उमाने सुशोभित कर रखा है काल कूट विश्पीने के कारण जिनका कंठ भाग नीले रंग का दिखाई देता है जो एक हाथ में फरसा और दूसरे में मरिग लिये हैं उन भगवान चंद्रशी घर की मैं शर्ण लेता हूं यमराज मेरा क्या करेगा भेश जम्भवरो गिनाम अखिलाप दाम पहारिणम दक्ष यग्य विनाशिनम त्रिगुणात्मकं त्रिविलूचनम भुक्ति मुक्ति फलप प्रदम निखिलाघ संग निबरहनम चंद्रशे खर माश्रय ममकिम करिश्यति वय्यमहां जो जन्म मरण के रोग से ग्रस्त पुरुषों के लिए औशध रूप हैं समस्त आपतियों का निवारण और दक्ष यग्य का विनाश करने वाले हैं सत्व आद तीनों गुण जिनके स्वरूप हैं जो तीन नेत्र धारण करते भोग और मोक्ष रूपी फल देते तथा संपूर्ण पाप राश का संघार करते हैं उन भगवान चंद्रशे खर की मैं शर्ण लेता हूं यमराज मेरा क्या करेगा भक्त वत्सल मर्चताम निधिमक्षयं हरिदंबरं सरवभूत पतिंपरात्परम प्रमेयम नूपमं भूमिवारिन भोहुताशन सोमपालित स्वाकृतिम चंद्रशे खर माश्रे ममकिम करिश्यति वय्यमहां जो भक्तों पर दया करने वाले हैं अपनी पूजा करने वाले मनुश्यों के लिए अक्षय निधि होते हुए भी जो स्वयम दिगंबर हैं जो सब भूतों के स्वामी परातपर अप्रमेय और उपमा रहित हैं प्रिथ्वी जल आकाश अग्नी और चंद्रमा के द्वारा जिनका श्री विग्रह सुरक्षित हैं उन भगवान चंद्रशे खर की मैं शरन लेता हूं यमराज मेरा क्या करेगा विश्व स्रिष्टि विधाइनं पुनरेव पालन तत्परं संहरत्नमत प्रपंचम शेशलूक निवासिनं क्रीडयंत महर निशं गणनाथ यूथ समावृतं चंद्रशे खरमा श्रेमम किमकरिश्यति वैया महा जो ब्रहमा रूप से संपूर्ण विश्व की स्रिष्टि करते हैं फिर विश्ण रूप से सब के पालन में संलगन रहते हैं और अंत में सारे प्रपंच का संघार कर देते हैं संपूर्ण लोकों में जिनका निवास है तथा जो गणिश्ची के पार्षदों से घिर कर दिन रात भात भात के खेल किया करते हैं उन भगवान चंद्रशी खर की मैं शर्ण लेता हूं यमराज मेरा क्या करेगा रुद्रम पशुपतिम स्थानुम नीलकंठम उमापतिम नमामिशिर सादेवं किम्नो मृत्युह करिश्यति रुव अर्था दुखों को दूर करने के कारण जिन्हें रुद्र कहते हैं जो जीव रूपी पशुओं का पालन करने से पशुपति स्थिर होने से स्थान। गले में नीला चिन्ह धारन करने से नीलकंठ और भगवती उमापतिम नम धारन करते हैं उन भगवान शिव को मैं मस्तक जुका कर प्रणाम करता हूँ मृत्यु मेरा क्या कर लेगी काल कंठम कला मूर्तिम काला अग्निम काल नाशनम नमाम शिर सादेवं किमनो मृत्यु हुकर श्यति जिनके गले में काला दाग है जो कलामोर्ति काला अग्नि स्वरूप और काल के नाशक है उन भगवान शिव को मैं मस्तक जुका कर प्रणाम करता हूँ मृत्यु मेरा क्या कर लेगी नील कंठम विरू पाक्षम निरमलं निरुपद्रवं नमाम शिर सादेवं किमनो मृत्यु हुकर श्यति जिनका कंठ नील और नेत्र विकराल होते हुए भी जो अत्यंत निरमल और उपद्रव रहित हैं उन भगवान शिव को मैं मस्तक जुका कर प्रणाम करता हूँ मृत्यु मेरा क्या कर लेगी वामदेवं महादेवं लोकनाथं जगत गुरुम नमाम शिर सादेवं किमनो मृत्यु हुकर श्यति जो वामदेव, महादेव, विश्वनात और जगत गुरुनाम धारण करती हैं उन भगवान शिव को मैं मस्तक जुका कर प्रणाम करता हूँ मृत्यु मेरा क्या कर लेगी देव देवं जगनाथं देवेश अम्रिश भद्ध्वजं नमाम शिर सादेवं किमनो मृत्यु हुकर श्यति जो देवताओं के भी आराध्य देव, जगत के स्वामी और देवताओं पर भी शासन करने वाले हैं जिनकी ध्वजा पर ब्रिशब का चिन्ध बना हुआ है उन भगवान शिव को मैं मस्तक जुका कर प्रणाम करता हूँ मृत्यु मेरा क्या कर लेगी अनंतम अब्ययं शांतम अक्षमालाधरं हरं नमाम शिरसाधेवं किम्नो मृत्यो करिश्यति जो अनंत अविकारी शांत रुद्राक्षमालाधारी और सब के दुखों का हरण करने वाले हैं उन भगवान शिव को मैं मस्तक जुका कर प्रणाम करता हूँ मृत्यु मेरा क्या कर लेगी आनंदं परमं नित्यं कैवल्या पदकारणं नमाम शिरसाधेवं किम्नो मृत्यो करिश्यति जो परमानन्द स्वरूप नित्य एवं कैवल्य पदमोक्ष की प्राप्ति के कारण है उन भगवान शिव को मैं मस्तक जुका कर प्रणाम करता हूँ मृत्यु मेरा क्या कर लेगी स्वर्गाप वर्गदातारं स्रिष्टि स्थित्यन्त कारिणं नमामिशिरसादेवं किम्नो मृत्यो करिश्यति जो स्वर्ग और मोक्ष के दाता तथा स्रिष्टि पालन और संघार के करता हूँ उन भगवान शिव को मैं मस्तक जुका कर प्रणाम करता हूँ मृत्यो मेरा क्या कर लेगी इति श्री पद्म पुराणां तरगत उत्तर खंडे श्री मृत्यों जयस्तूत्रं संपूर्णं मृत्यों जयस्तूत्यों